त्रेपुरा की मौजुदा बीजेपिनित सरकार किसी भी विपक्षी राजनेतिक पार्टी को आंदोलन करने या रैली निकालने की अनुमति नहीं दे रही है विपक्षी पार्टीों का कहना है कि त्रेपुरा की यह सबसे गयार लोगतांत्रिक सरकार है हाली में वामपंथियों ने सेफ डेमोक्रेसी विशे को लेकर देश भर में प्रदशन किया था क्रेपुरा में भी रैली निकाली गई थी कुलिस ने पहले रैली निकालने की अनुमति दी थी लेकिन बाद में एन वक्त पर अनुमति वापस लेली बावजुद इसके CPIM ने राज्य भर में रैली का आयोजन किया इसके बाद इसके तीन सिर्शनेताओं और देर सो कारकरताओं के खिलाफ केस दर्ज किया गया ऐसा ही वाक्या जनजाते राजनितिक पार्टी आयन पीटी के साथ भी हुआ था जब इनागरिक संशुदन विधेयर के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे विपक्षी पार्टी ने राज्य सरकार के इस रवये की आलोचना की है कार उब दूख्य, को भी हुआ को तो एक खिलाफ प्रदू है and XMLA-Ratandash, they have been inflicted in false cases. So this is very much undemocratic. The outlook of the VGP-led government is that no political activities would be allowed. So they have demolished the party offices. At first they looted the party offices, mass recognition offices. As their philosophy is not a democratic philosophy and they do not profess democracy. They are scared of public movement and they are not free to accept the criticism and they do not try to understand the problem of the people. And the opposition is surely the role of opposition is to speak in favor of the people and the wrongdoings of the government. खासी हिल्स स्वायते जिला परिश्यद ने सोशल कस्टम बिल को मनजूरी देती है. इस बिल के अधीन अगर कोई खासी महिला किसी गैर खासी व्यक्ति से विवाह करती है, तो उसे अनुसुचीत जन्जाती का दर्जाक होना पड़ेगा और साथ ही इसके तहत मिलने वाली सवी सुविधाओं से वन्चीत होना पड़ेगा. खासी हिल्स ऑटोनमस डिस्टिक सेकें अमेंडमेंट बिल 2018 के अनुसार, ऐसी महिला के बच्चों को भी गैर खासी माना जाएगा. KHADC की मुख्यकारेकारी सदस्य एच्च शेला ने कहा कि KHADC ने एक और उपधारा शामिल की है. इस विच खासी चात्रसन ने KHADC के फैसले का स्वागत किया है. Some of them are changed by practices and conventions, and some of them are changed by laws. Secondly, any change in any customs or traditions should be placed in the public domain first, so that people can give the views. I think you know when we campaign for the Marriage Act, government also invited a lot of people, they put it in the public domain for people to give their views. This is a very important bill with the CSU, I mean the council passed. खटना के बाद सभी राजनितिक पार्टियों ने आवाज बुलन करते हुए, दोशियों के खिलाफ कड़ी कारवाई की बांकी है. बैदरात मजुमदार ना केवल पूर्व उप मुख्यमंत्री थे, बलकि 10 साल से CPIM के प्रदेश सचीव भी रहे. इसके अलावा वे CPIM की केंद्र समीती के सरस्य भी थे. भरहाल मुख्यमंत्री बिपलब देव ने मामले की त्वरिच चांच के आदेश दिये हैं. आम राना, समस्ता उंचेर सुभो बत्ती संपन मानुस्तार दिक्कार जनाच्चेन। एटा देशिदीन टिक्ते पारेना. कुलपती प्रफेसर आध्य प्रसाद पांडे की बर खास्तगी की मांग में मनिपूर विश्वविद्याले में जारी हर्ताल को 58 दिन हो चुके हैं. लेकिन अब तक इस समस्या का समाधान नहीं हुआ है. बीते 6 जून से ही मनिपूर विश्वविद्याले च्छात्रसंग हर्ताल पर बैठा है. च्छात्रसंग का आरोप है कि कुलपती विद्यार्थियों के आंदोलन को अंदेखा कर बीजेपी के कारेक्रमों में हिस्सा लेने में वैस्त है. इधर च्छात्रसंग की ओर से लगाए गए आरोपों को पांडे ने गलत और बेवुन्याद ठहराया है. दूसरी हो राष्ट्रपती रामनात कोविन ने जल से जल मनिपूर विश्व विद्याले का मसला सुलजाने का आस्वाशन दिया है. अराया है में वाड़ाए निज्वाशन दिया दिया लागए नाया है. that we can make a good academic atmosphere in the university. When I joined in the university, there was a lot of problem in the university regarding the reservation. I tried my best to solve that problem. Manipur University is a central university. I am not the chancellor. I am only a rector. The chancellor lives somewhere else. I don't know what are the rights and responsibilities of a rector which is not written or identified in any of the acts. whether a central university act or a state university act. I said, I have just come. I only know what the vice chancellor told me or what I read in the news. So, I cannot react.